class 9 science के अंतर्गत परमाणु एवं अणु का आप अध्ययन कर रहे हैं। परमाणु क्या है, अणु क्या है, आयन क्या है, इनमें हम जाएंगे फिर से। और डाल्टन का परमाणु सिद्धांत क्या है, विभिन्न तत्वों का आधुनिक प्रतीक जो तत्व लिखे जाते हैं उनके क्या प्रतीक होते हैं, परमाणु द्रव्यमान क्या चीज़ है और तत्वों के अणु क्या है, इनका हम अध्ययन करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत क्या है? डाल्टन द्वारा जो प्रतिपादित सिद्धांत है वो उसमें क्या कहा था उन्होंने कि तत्व अति सूक्ष्म है, अविभाज्य है और छोटे कणों से मिलकर बना रहता है, उन्हें हम परमाणु कहते हैं। परमाणु की परिभाषा भी यही है, जो सूक्ष्म कण है जो अभिक्रिया में भाग लेता है। और क्या कहा उन्होंने, सभी परमाणुओं के द्रव्यमान एवं रासायनिक गुण समान होते हैं। ठीक है, सभी परमाणु के क्या द्रव्यमान और रासायनिक गुण एक प्रकार का जो परमाणु है रासायनिक गुण उनके समान होंगे। परमाणु अविभाज्य सूक्ष्म कण है जो रासायनिक अभिक्रिया में न तो सृजित होते हैं और न ही उनका विनाश होता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम आपने देखा तो उसमें भी यही कहा है कि किसी भी कण को हम न सृजित कर सकते हैं न विनाश उसका होता है, बल्कि उनका रूपांतरण होता है, एक रूप से दूसरे रूप में जाता है, एक चीज अवस्था से दूसरी अवस्था में कन्वर्ट उसका किया जा सकता है। विभिन्न जो तत्व हैं कि परमाणु का द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म जो है अलग अलग होते हैं, सबके अलग अलग तत्व होंगे, उनके रासायनिक गुणधर्म क्या होंगे, अलग अलग होंगे। और इसके अलावा भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग कर यौगिक का निर्माण करते हैं। यौगिक का निर्माण मतलब एक तत्व जैसे H है, हाइड्रोजन एक तत्व है, यौगिक H2O अगर हम हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन अगर मिल जाता है तो हम उसके यौगिक बोलते हैं। यौगिक में एक या एक से दो या दो से अधिक तत्व होते हैं, एक नहीं दो से अधिक तत्वों के संयोग से यौगिक बनता है। किसी भी यौगिक के परमाणुओं की जो सापेक्ष संख्या है वह निश्चित होती है। स्थिर अनुपात का नियम आपने देखा तो उसमें भी यही कहा है कि जो जिन तत्वों से यौगिक बनता है, जैसे मैंने कहा ना पानी का उदाहरण आपको दिया, तो पानी में क्या है H2O, पानी का सूत्र है H2O, H का मतलब हाइड्रोजन, O का मतलब ऑक्सीजन, H2 का मतलब दो हाइड्रोजन है और O का मतलब एक ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन का जो संयोग है वो हमेशा बना रहेगा, दो और एक का। अब वही बात करते हैं परमाणु क्या होता है। आपको पता है परमाणु तत्व का सबसे छोटा कण है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है। अधिकांश तत्वों के परमाणु अत्यंत क्रियाशील होते हैं और कुछ तत्वों के परमाणु जो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं वह अभिक्रियाशील नहीं होते। परमाणु तो अभिक्रियाशील होता है, परंतु कुछ के परमाणु अभिक्रियाशील नहीं होते हैं। जिनके अभिक्रियाशील नहीं होते हैं उनको कहते हैं उत्कृष्ट गैसें। उत्कृष्ट गैसें जैसे हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, इनके परमाणु जो है अभिक्रियाशील नहीं होते हैं। और परमाणु की जो त्रिज्या होती है, परमाणु सूक्ष्म है तो इसकी त्रिज्या जो है किसमें, नैनोमीटर में मापा जा सकता है। One upon ten to the power nine metre इस का होता है नैनोमीटर। बहुत सूक्ष्म मापक है। विभिन्न तत्वों के परमाणु के आधुनिक प्रतीक, जैसे आप जो प्रतीक देखते हैं पूरे दुनिया भर में, आप किसी भी देश में जाएंगे एक निश्चित प्रतीक उसका होता है। जैसे कार्बन को सी कहा जाता है, हाइड्रोजन को एच कहा जाता है, नाइट्रोजन को एन बोलते हैं, कैल्शियम को सी ए बोलते हैं। आप किसी भी देश में जाएंगे वहाँ वही नाम जाना जाएगा जिसको कंट्रोल करती है I U P S C. I U P S C इसका फुल फॉर्म क्या है? International Union of Pure and Applied Chemistry. ये निर्धारित करती है और स्वीकृति प्रदान करती है कि किसका नाम क्या हो। इसके अनुसार पूरे संसार में कई भाषाएं हैं, कई बोलियां हैं, तो उनमें जो कहा जाएगा हाइड्रोजन को हाइड्रोजन ही कहा जाएगा, कार्बन को कार्बन ही कहा जाएगा, कहीं भी जाइए। तो कैसे बनता है देखिए, अधिकतर तत्वों के प्रतीक उनके अंग्रेजी के जो पहला अक्षर है उससे बना है या एक या दो अक्षरों से भी बना है। तो किसी तत्व के पहले अक्षर को सदैव हमेशा किससे लिखा जा सकता है, कैपिटल लेटर में, और उसका जो दूसरा अक्षर से अगर कोई बना है तो वो स्मॉल लेटर में होगा। जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन को हमेशा एक ही से बनाया तो एच कैपिटल में लिखते हैं। कोबाल्ट है, कोबाल्ट में सी ओ, अब सी कैपिटल में होगा, ओ जो है स्मॉल लेटर में होगा। जैसे एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम ए एल से बना है तो ए एल का मतलब है कि ए बड़ा है और एल जो है स्मॉल है, तो पहला लेटर कैपिटल होता है और दूसरा लेटर स्मॉल होता है। कुछ तत्वों के प्रतीक अनेक अंग्रेजी नामों से प्रथम अक्षर तथा बाद में आने वाले तत्वों के किसी एक अक्षर को संयुक्त करके बनाते हैं। तो वो जैसे हैं क्लोरीन है, क्लोरीन सी और एल से, जिंक है जेड और एन से, तो दो अक्षरों से बनते हैं इनके। और कुछ तत्वों के प्रतीकों को लैटिन, जर्मन या ग्रीक भाषाओं के उनके नामों से बनाया गया है, तो इसीलिए उनके नाम कुछ अलग होते हैं। जैसे सोडियम है, सोडियम अक्सर आप सोचते हैं एस से शुरू होगा, कहीं नहीं सॉरी, कई नए बच्चे देखते हैं कि सोडियम एस लिख देते हैं कई बार, सोडियम का नाम जो है उनके अलग भाषा से बना है, लैटिन नाम उसका नेट्रियम है। तो नेट्रियम है तो Na से बनता है वो, इसीलिए नेट्रियम Na से बना। तो यहाँ पर देखिए सोडियम लैटिन नाम है उसका नेट्रियम सोडियम का, तो इसलिए Na से बना हो। उसी तरह आयरन है, आयरन को फेरम बोलते हैं लैटिन भाषा में, तो Fe तभी बना। आयरन का जो संकेत है वो Fe है। सिल्वर का अर्जेंटम Ag से बना, गोल्ड का ऑरम AU से बना, इसलिए गोल्ड का आप जी से समझेंगे तो जी से नहीं होता है। गोल्ड का जो सोने का जो प्रतीक है वो AU है, AU इसलिए ऑरम से बना। इसी तरह अन्य देखिए आप कॉपर है, क्यूप्रस CU तभी उसको बोला जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान का मतलब है जो परमाणु का जो भी हाइड्रोजन है या कार्बन है या ऑक्सीजन है, उसका द्रव्यमान एक निश्चित द्रव्यमान होता है। तो कैसे निर्धारण उसका होता है द्रव्यमान? उसका आ, कार्बन बार के समस्थानिक के एक परमाणु द्रव्यमान के एक बटे बारहवें भाग को मानक परमाणु द्रव्यमान कहते हैं। ऐसे उसका मानक के अनुसार सभी का द्रव्यमान जो है निर्धारित होता है। तो ये टॉपिक के अंतर्गत आप इसका अध्ययन करेंगे और ये देखेंगे। देखिए प्रतीक हैं, कुछ प्रतीक यहाँ पर लिखे हैं, इनको देखिए हाइड्रोजन को H बोला जाता है, इसका परमाणु क्रमांक है एक और परमाणु भार है एक। जैसे लिथियम है, Li बोलते हैं, इसका परमाणु क्रमांक तीन है और परमाणु भार लगभग छः दशमलव नौ इसका है। तो इस तरह से प्रत्येक का परमाणु प्रतीक है, परमाणु क्रमांक है, परमाणु भार है, ये सबका अलग अलग होता है, इसका अध्ययन करेंगे। अब एक टॉपिक और इसमें है कि अणु क्या है। अणु जैसा कि आपको बताया कि अणु जो है परमाणु के संयोग से बनता है। परमाणु जैसे हाइड्रोजन एक है, सिंगल को हम H बोलेंगे, H2 अगर बोलेंगे तो H2 अपने आप में अणु होगा। जैसे N है, देखिए N और N, दो N से बना N2 बना नाइट्रोजन, ठीक है। तो N अपने आप में क्या है, परमाणु है, दूसरा N भी परमाणु है, दो परमाणु से एक अणु बना जिसको कहते हैं N2, मतलब नाइट्रोजन का अणु हो गया ये। जैसे क्लोरीन Cl chlorine का है, एक क्लोरीन दो क्लोरीन जुड़ गए तो Cl2 दो बन गया, तो यहाँ Cl2 ये क्लोरीन का अणु हुआ। ये Cl single में क्या हुआ, क्लोरीन के परमाणु हुए। इस तरह से तत्वों के अणु और परमाणु बनते हैं। यौगिक के अणु भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु एक निश्चित अनुपात में परस्पर जुड़कर यौगिक के अणु निर्मित करते हैं। जैसे S two O, S two O क्या होता है, जल होता है। H two O, H two जिसमें हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, तो हाइड्रोजन के दो परमाणु मतलब H2 मतलब अणु हुआ। O एक O से बना, ठीक है, तो H2O, इसलिए यौगिकों के अणु हुए वो यौगिक भी हैं, अणु अपने आप में भी एक यौगिक है।
और आता है आयन क्या होता है? आयन क्या है? धातु और अधातु संयुक्त यौगिक आवेशित कणों से बने होते हैं। उसमें धन और ऋण आवेश दो होते हैं। जैसे धन, यहाँ पर सोडियम क्लोराइड का उदाहरण, धन और ऋण दो प्रकार के आयन उसमें उत्पन्न होते हैं। धनायन और ऋण आवेशित कण को ऋणायन वहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, तो आयन क्या है? अपने आप में ऋण और धन आवेशित कण है। ठीक है, इसका अध्ययन करें।